144 मुर्गियों को बेचने पर महेश को छियानवे मुर्गियों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, उसकी प्रतिशत हानि ज्ञात कीजिए। देखिए लॉस कब होगा, यानी लॉस मतलब हानि कब होगी, cost price minus selling price के, ठीक है ना। जब कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होगा सेलिंग प्राइस कम होगा तभी लॉस होगा, ठीक है। अब लॉस कितना हुआ है, लॉस हुआ है छियानवे मुर्गियों के विक्रय मूल्य के बराबर, यानी 96 मुर्गियों के सेलिंग प्राइस के बराबर, ठीक है। और मुर्गियों को बेचा कितनी मुर्गियों को गया है, 144 मुर्गियों को बेचा गया है, तो सेलिंग प्राइस भी कितने मुर्गियों का आएगा, 144 मुर्गियों का। अगर 144 मुर्गियों को बेचा गया है तो खरीदा गया भी 144 को ही होगा, तो 144 सीपी, ठीक है। कॉस्ट प्राइस एक तरफ कीजिए और सेलिंग प्राइस एक तरफ, तो ये नेगेटिव में है, लेफ्ट हैंड साइड में जाके पॉजिटिव में हो जाएगा, तो ये चीज़ इधर जाएगी तो क्या आएगा, छियानवे प्लस एक सौ चौवालीस यानी दो सौ चालीस एस पी किसके बराबर आ जाएगा, एक सौ चौवालीस सी पी, राइट। तो C P by S P का रेशियो निकालिए यहाँ से, सी पी बाई एस पी का रेशियो क्या आएगा, एक सौ दो सौ चालीस, क्योंकि ये चीज़ डिनोमिनेटर में जाएगी, दो सौ चालीस बटे एक सौ चौवालीस, तो बारह पे कैंसिल कर दीजिए, बारह दूनी चौबीस जीरो, और बारह एक सौ चौवालीस जो होता है वो बारह का स्क्वायर होता है तो बारह आ जाएगा, ठीक है। फिर चार से कैंसिल होगा, चार पंजे बीस, चार तीन बारह, तो पाँच बटे तीन आ गया, ठीक है, राइट। अगर कॉस्ट प्राइस किसी मुर्गी का पाँच यूनिट है और सेलिंग प्राइस उसका तीन यूनिट है तो लॉस कितने का हुआ, लॉस हुआ five minus three two unit का। देखिए एक मुर्गी पाँच रुपये में खरीद कर तीन रुपये में बेच दी गई तो लॉस कितना होगा, दो यूनिट होगा, तो लॉस कितना आ गया, दो यूनिट। हमें ये लॉस यानी हानि परसेंटेज में निकालनी है, तो प्रतिशत में जो लॉस है वो कैसे निकलता है, लॉस की वैल्यू डिवाइड में कॉस्ट प्राइस कितना है, तो कॉस्ट प्राइस है पाँच गुना क्या आएगा सौ, ठीक है। कैंसिल कीजिए पाँच से, पाँच दूनी दस जीरो, बीस दूनी चालीस, तो फोर्टी परसेंट आ गया। तो ऑप्शन जो ए है वो सही आंसर है।